गाइस 2019 में रिलीज हुई एक स्पेनिश मूवी द प्लेटफॉर्म में हमारे समाज को इतने ब्रूटल और यूनिक वे में प्रेजेंट किया गया कि हर कोई इसे देखकर दंग रह गया। दोस्तों, फिल्म का जो मेन कॉन्सेप्ट है, इसमें एक टावर स्टाइल की वर्टिकल बिल्डिंग में अलग अलग फ्लोर पर दो दो लोगों को ग्रुप में रखा गया है, जिनकी फ्लोर की पोजीशन हर तीस दिन में लॉटरी के थ्रू बदलती रहती है। अब जो कॉन्सेप्ट इसे बाकी मूवीज से अलग करता है वो ये है कि एक प्लेटफॉर्म के जरिए हर दिन सभी को कुछ मिनट के लिए खाना खाने को दिया जाता है, जिससे टॉप फ्लोर में रह रहे लोगों को तो पेट भर के खाना मिलता है, पर जैसे जैसे प्लेटफॉर्म नीचे आता है वैसे वैसे खाना भी खत्म होता जाता है। और जो लोग नीचे वाले फ्लोर पर हैं उन्हें तो तीस दिन तक खाना ही नसीब नहीं होता, जिसकी वजह से इन लोगों को खुद जिंदा रहने के लिए अपने रूममेट को मारकर खाना पड़ता है। और जिंदा रहने की इस लड़ाई में वही बचेगा जो दूसरे से ज़्यादा ताकतवर है। ये बेसिकली डार्विन की सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की थ्योरी को एक एक्सट्रीम वे में दिखाता है। अब गाइस, मूवी देखने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इस फिल्म में हर इंसान या सिचुएशन को आज के मानव समाज से बहुत ही ब्रूटल पर ब्रिलियंट वे में कंपेयर किया गया है, जिसे देखकर आपको दुख और निराशा तो होगी, पर असलियत यही है। एग्जाम्पल के लिए पूरी बिल्डिंग हमारे समाज को रिसेंबल करती है और जो लोग टॉप फ्लोर पे हैं उन्हें हमारे सोसाइटी के रिच लोगों से इनडायरेक्टली कंपेयर किया गया है, जिनके पास खाने की कोई कमी नहीं है, पर वो इस एक्स्ट्रा खाने को वेस्ट करना ज़्यादा पसंद करते हैं किसी और को देने के बजाय। फिर आते हैं मिडिल फ्लोर, जो मिडिल क्लास को रिसेंबल करते हैं, जिनमें रह रहे लोग जैसे तैसे करके अपनी लाइफ काट ही लेते हैं। और अब लास्ट में आते हैं लोअर फ्लोर पर रह रहे लोग, जिन्हें हमारी सोसाइटी के सबसे निचले वर्ग के वंचित लोगों से कंपेयर किया गया है, जिन्हें परिस्थितियों ने इस तरह से ढाल दिया है कि वो अपने सर्वाइवल के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं।
अब गाइस, ध्यान देने वाली बात यह है कि जहां डायरेक्टर का मेन फोकस ये बताने पर है कि जो आज टॉप फ्लोर पे हैं वो 30 दिन बाद लास्ट फ्लोर पर भी हो सकते हैं, यानी अगर आप आज अमीर हैं तो ये ज़रूरी नहीं कि आप हमेशा ही अमीर रहेंगे, इसलिए अगर सब बांट कर खाना खाएं तो कोई भी भूखा नहीं रहेगा। वहीं दूसरी तरफ डायरेक्टर ने मूवी में कुछ ऐसे लोगों और ठेकेदारों की तरफ इशारा किया है जो ऐसा पॉसिबल ही नहीं होने देंगे, क्योंकि इसमें उनका नुकसान है। मनुष्य के इसी लालच, नफरत और भेदभाव की फीलिंग को दिखाया है द प्लेटफॉर्म मूवी में।
मूवी की कहानी शुरू होती है फ्लोर नंबर 48 से, जहां फिल्म का हीरो गौरंग बेहोशी से जागता है। ये उसका इस हॉल में पहला दिन है। वो कंफ्यूजन में अपने रूममेट, जिसका नाम त्रिमागसी है, उससे पूछता है कि हम यहाँ पूरा दिन क्या करते हैं, जिसके रिप्लाई में त्रिमागसी उसे बताता है कि हम हर दिन बस खाने का वेट करते हैं और ये सोचते हैं कि आज खाने में क्या नसीब होगा। मूवी की शुरुआत में ही हमें गौरंग और त्रिमागसी की बातचीत से तीन बेहद ही जरूरी चीज़ों का पता चलता है, जिनमें से पहली है कि प्लेटफॉर्म हर दिन दो मिनट के लिए प्रत्येक फ्लोर पर रुकता है और जो भी खाना ऊपर वाले फ्लोर में रह रहे लोगों ने छोड़ा होगा उसे ही नीचे वाले फ्लोर के लोगों को खाना पड़ता है। लेकिन अगर किसी ने भी खाने को चुरा कर बाद में खाने के लिए अपने पास रखा तो उस फ्लोर का टेम्परेचर या तो तेजी से जानलेवा लेवल तक बढ़ने या फिर कम होने लगेगा, जब तक वो उस खाने को नीचे प्लेटफॉर्म पर ना फेंक दें।
दूसरी बात जो इनकी कन्वर्सेशन से हमें पता चलती है वो ये है कि इस हॉल में आने के बस दो ही तरीके हैं। अगर किसी ने गलती से कोई क्राइम कमिट किया है तो जेल या मेंटल हॉस्पिटल से बचने के लिए उसे कुछ मंथ यहाँ बिताने का ऑप्शन दिया जाता है। वहीं कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से भी इस हॉल में आ सकता है, जिसके बदले उसे यहाँ से रिहा होने पे एक डिप्लोमा दिया जाएगा, जिससे बाहर निकल के वो नौकरी पाकर एक बेहतर ज़िंदगी शुरू कर सकता है। इसी डिप्लोमा को पाने के लिए गौरंग ने भी यहाँ छः महीने बिताने का डिसीजन लिया है। साथ ही साथ वो इस दौरान अपनी सिगरेट पीने की बुरी आदत से भी छुटकारा पा लेगा। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो मूवी के इस पार्ट से हमें पता चलती है वो ये है कि इस हॉल में लोगों को कोई भी एक चीज़ लाने की परमिशन है। जहां गौरंग अपने साथ एक बुक लेके आया है, वहीं उसका रूममेट एक धारदार चाकू। अब कुछ समय इस हॉल में बिताने के बाद गौरंग जान पहचान बनाने के लिए अपने से नीचे वाले फ्लोर में रह रहे लोगों से बातचीत करने की कोशिश करता है, पर त्रिमागसी उसे ऐसा करने से मना कर देता है। वो कहता है कि ये लोग हमसे नीचे हैं, इनसे बात करके कोई फ़ायदा नहीं है। ये सुनकर गौरंग अपने से ऊपर वाले फ्लोर में रह रहे लोगों से कन्वर्सेशन शुरू करने की कोशिश करता है, पर जब कोई भी उसके सवालों का जवाब नहीं देता तब त्रिमागसी उसे समझाता है कि ये लोग हमसे ऊपर हैं, ये तुमसे बात नहीं करेंगे। इस सीन से डायरेक्टर ने हमारी सोसाइटी में फैले हुए क्लास डिवीजन को दिखाया है कि किस तरह हम ना चाहते हुए भी एक ऐसे सिस्टम का पार्ट बन गए हैं कि जहां कोई भी अपने हैसियत से नीचे वालों से बात करना पसंद नहीं करता है। अब धीरे धीरे कुछ ही दिनों में फिल्म का हीरो भी इस माहौल में ढल जाता है। फिर एक दिन इन सबके सामने कोई ऊपर वाले फ्लोर से कूदकर सुसाइड कर लेता है। इस सीन का डायरेक्ट रिलेशन है मूवी के शुरुआत में आए हुए एक डायलॉग से। इस हॉल में तीन तरह के लोग हैं, एक जो ऊपर हैं, दूसरे वो जो इनसे नीचे हैं और तीसरे वो लोग हैं जो कूद कर सुसाइड कर लेते हैं। इसी को एक्सप्लेन करते हुए त्रिमाक्सिक गौरंग को समझाता है कि हम मिडिल फ्लोर पे हैं, हमारे पास एक होप है कि शायद आज हमें अपना मनपसंद खाना पेट भर के खाने को मिलेगा, जिसे सोचकर हम पूरा दिन काट लेते हैं। पर जो लोग टॉप फ्लोर पे हैं उनका पेट पूरी तरह से भरे होने के कारण उन्हें फालतू की चीज़ें सोचने का टाइम मिल जाता है, जिससे वो चिंता और अकेलेपन से हार कर सुसाइड कर लेते हैं। अब गाइज आप अगर ये सोच कर देखें तो ये कहीं ना कहीं हमारे समाज के रिच लोगों में सुसाइड करने के ट्रेंड को रिसेंबल करता है। इसके कुछ ही दिनों बाद मूवी में एक ऐसा सीन आता है जो फिल्म की आने वाली कहानी को सबसे ज़्यादा अफेक्ट करेगा। एक दिन जब ये लोग खाने का वेट कर रहे होते हैं तब प्लेटफॉर्म पर खाने के अलावा एक लड़की भी बैठी हुई है, जिसे देखकर गौरंग हैरानी में पड़ जाता है। तब त्रिमागसी उसे बताता है कि ये हर महीने नीचे वाले फ्लोर पर जाकर अपने गुम हुए बच्चे को ढूंढती है और जब ये पहली बार यहाँ आई थी तो इसने अपने रूममेट को ये सोचकर मार दिया था कि क्या पता एडमिनिस्ट्रेशन के लोग नेक्स्ट मंथ इसके बच्चे को इसका रूममेट बना दें। और गाइस अब ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि इस बिल्डिंग में ये लोग एक अकेली लड़की के साथ क्या करते होंगे। कभी ये इनसे लड़कर इन्हें मार देती थी तो कभी ये इसके साथ जो मर्जी वो करते थे। पर जो मेन चीज़ ऑडियंस को इस सीन से बताने की कोशिश की है वो ये है कि इस बिल्डिंग में आप अपने रिस्क से नीचे तो जा सकते हैं पर ऊपर जाना नामुमकिन है। अब धीरे धीरे तीस दिन का पीरियड भी खत्म होने लगता है। तब त्रिमागसी गौरंग को बताता है कि इससे पहले वो एक तीसवें फ्लोर पर था। तब उसने और उसके रूममेट ने ऊपर वाले फ्लोर से सुसाइड किए हुए किसी इंसान की लाश को खाकर पूरा महीना सर्वाइव किया था। आज हमारा लास्ट दिन है इस फ्लोर पर और अगर तुम भगवान में विश्वास करते हो तो दुआ करो कि कल हम किसी अच्छे फ्लोर पर उठें। अब जैसे ही रात होती है, वैसे ही एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हर फ्लोर पर बेहोश करने वाली गैस छोड़कर लॉटरी के अकॉर्डिंग सबके फ्लोर की लोकेशन चेंज कर देते हैं। सो गाइज अब तक हमें मूवी के तीन मेन कैरेक्टर के बारे में पता चलता है और फिल्म के राइटर ने एक पुरानी ट्रिक का यूज़ करके बिना कुछ कहे इन तीनों के ही मेन रोल को हिडन तरीके से ऑडियंस को बताने की कोशिश की है। कई बार कहानी के राइटर मूवी में हीरो हीरोइन के ऐसे नाम चुनते हैं जो अपने आप इनके मेन मोटिव को एक्सप्रेस कर दें। एग्जाम्पल के लिए फिल्म के मेन हीरो का नाम है गौरंग, जिसका मतलब है फ्राई या ब्रोकन होना। गौरंग एक पढ़ा लिखा नाइस लड़का है जो गलत फहमी से इस बिल्डिंग में आ गया, पर उसका यही अच्छा नेचर उसे इस बिल्डिंग के इनह्यूमन कंडीशन में फ्राई या ये कहिए कि तोड़ देगा। वहीं दूसरे कैरेक्टर का नाम है त्रिमागसी। एक त्रिमागसी ही है जो पूरी बिल्डिंग में गौरंग के सभी सवालों के जवाब दे रहा है और मूवी के कई पार्ट में वो उसकी इनडायरेक्टली मदद भी करेगा और अगर कोई हमारी मुश्किल में मदद करे तो हम thank you कह के इसे एक्नॉलेज करते हैं। इसलिए इस कैरेक्टर का नाम रखा गया त्रिमागसी, जिसका मतलब होता है thank you. और फिल्म के इस पार्ट के एंड में आता है तीसरा मेन कैरेक्टर, जिसका नाम है मिहारू, जिसकी मीनिंग है टू प्रोटेक्ट और टू गार्ड। ये नाम राइटर ने इसलिए चुना क्योंकि वो पूरी फिल्म में अपने आप को चोट पहुंचाकर भी अपने बच्चे को प्रोटेक्ट करने की हर संभव कोशिश कर रही है। तो दोस्तों, इस तरह से राइटर ने मूवी के शुरू में ही हिडन तरीके से तीनों मेन कैरेक्टर की भूमिका को ऑडियंस को बता दिया। अगले दिन जब गौरंग बेहोशी से जागता है तो महसूस करता है कि किसी ने उसे बेड से बांध रखा है और उसके सामने हाथ में चाकू लिए खड़ा है उसका रूममेट त्रिमागसी, जो उससे कहता है कि इस बार हम 172वें फ्लोर पे हैं, यहाँ तक तो खाना पहुँचना नामुमकिन है। तुम मेरे दोस्त हो, मैं तुम्हें पसंद भी करता हूँ, पर इस फ्लोर पर जैसे जैसे दिन बीतेंगे वैसे वैसे भूख से हमारा दिमाग काम करना बंद कर देगा। और क्योंकि तुम मुझसे ज़्यादा ताकतवर हो तो क्या पता तुम मुझे मारकर खाने की कोशिश करो, इसलिए मैंने डिसाइड किया कि यहाँ तक बात ही ना पहुँचने दूँ। अब जैसे जैसे मुझे भूख लगेगी मैं तुम्हारे छोटे छोटे मांस के टुकड़े खाता रहूँगा ताकि मुझ बूढ़े और कमज़ोर आदमी को तीस दिन तक भूखा ना रहना पड़े। अब गाइस नोटिस करने वाली बात यह है कि इस सीन में जिस तरह से त्रिमागसी पहले से ही तैयार था, इससे आप ये पता लगा सकते हैं कि उसने पहले भी ऐसा किसी के साथ किया है। और शायद जब वो 132वें फ्लोर पर था तो उसने कोई ऊपर वाले फ्लोर से गिरी हुई किसी की लाश नहीं खाई थी, बल्कि हो सकता है उसने अपने ही पुराने रूममेट को मार कर खाया होगा। अब हर दिन इस फ्लोर पर आते आते प्लेटफॉर्म पर खाने को कुछ भी नहीं बचता है। त्रिमागसी पहले सप्ताह तो भूखा रह लेता है, पर जब उससे भूख और बर्दाश्त नहीं होती तब वो गौरंग की थाई से एक मांस का टुकड़ा काट के खाने लगता है। और इसी सीन के दौरान प्लेटफॉर्म भी नीचे आता है, जो इस बार खाली नहीं है। प्लेटफॉर्म पर बैठी है मिहारू, जो इस महीने भी अपने बच्चे को नीचे वाले फ्लोर पर ढूंढने आई है। वो गौरंग को मुसीबत में देख के त्रिमागसी को मार देती है। मिहारू का गौरंग की मदद करने का रीज़न ये था कि वो अकेला ऐसा आदमी था जिसने मिहारू की मजबूरी का फ़ायदा ना उठा के उसे सहानुभूति की नज़रों से देखा था।
गौरंग अब बचे हुए दिन त्रिमागसी की लाश को खाकर ज़िंदा रहता है, लेकिन अकेलेपन से उसे त्रिमागसी की आत्मा दिखने लगती है, जो उससे कहती है कि एक बुढ़े कमज़ोर आदमी को मार दिया तुमने, अब तुम भी मेरी तरह एक खूनी बन गए हो। और इनकी इसी बातचीत में इस महीने के बचे हुए दिन भी बीत जाते हैं। इस बार बेहोशी से जागने के बाद गौरंग दीवार की तरफ़ देखकर राहत की सांस लेता है, क्योंकि इस फ्लोर की दीवार पर लिखा है फ्लोर नंबर थर्टी थ्री। त्रिमागसी के मरने के बाद गौरंग को एक नया रूममेट अलॉट हुआ है, जो उसके लिए एक जाना पहचाना चेहरा है। थोड़ा सोचने पर उसे याद आता है कि अरे ये तो वही लड़की है जो रिसेप्शन में इस बिल्डिंग में आने वालों का फॉर्म भरती थी, जिसका नाम इमोगरी है। इमोगरी उसे बताती है कि उसे खुद पहले तक नहीं पता था कि इस बिल्डिंग में क्या होता है। उसे तो ये बताया गया था कि एक सेल्फ मैनेजमेंट सेंटर है, जहाँ लोगों को सुधारने और सिविलाइज करने के लिए रखा जाता है। पर अब जब वो कैंसर के लास्ट स्टेज में है तो उसने खुद यहाँ आना चुना ताकि वो इस बिल्डिंग के सिस्टम को चेंज कर सके। इमोगरी का मानना है कि अगर हर व्यक्ति उतना ही खाना खाए जितना उसे ज़िंदा रहने के लिए चाहिए तो लास्ट फ्लोर तक भी खाना पहुँच जाएगा और यही बात हमें यहाँ रहने वाले लोगों को समझानी है। इसके कुछ दिनों बाद जब प्लेटफॉर्म से खाना नीचे आता है तो उसमें मिहारू, जो इस महीने भी अपने बच्चे को ढूँढने नीचे वाले फ्लोर पर जा रही थी, वो बेहोशी की हालत में पड़ी होती है। किसी ने इस बार उसे बहुत चोट पहुंचाई है। गौरंग उसे अपने फ्लोर पर रखकर उसकी देखभाल करता है, क्योंकि मिहारू ने भी एक बार उसकी जान बचाई थी। लेकिन जैसे ही मिहारू कुछ समय बाद ठीक होकर नींद से जागती है, वो इमोगरी के अपने साथ लाए हुए पेट डॉग को मार देती है और इसके अगले दिन प्लेटफॉर्म पर बैठकर अपने बच्चे को ढूँढने नीचे वाले फ्लोर पर चली जाती है। अब गौरंग इमोगरी को कहता है कि ठीक हुआ तुम्हारे साथ, तुमने इसके मासूम बच्चे को इस नर्क में भेजा, इसलिए इसने तुम्हारे पालतू कुत्ते को मार दिया, और अगर मैं बीच में नहीं आता तो ये तुम्हें भी मार देती। अब मूवी की कहानी में एक रोमांचक मोड़ आता है जब इमोगरी उसे बताती है कि इसका कोई बच्चा है ही नहीं, ये एक एक्टर है जिसने तुम्हारी तरह यहाँ खुद आना चुना और शायद ये यहाँ के माहौल को झेल नहीं पाई, जिससे ये पागल हो गई। इस बात को मैं कॉन्फिडेंस से इसलिए भी कह सकती हूँ क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन का एक सख्त रूल है कि 16 साल से कम उम्र के बच्चे यहाँ अलाउ नहीं हैं। अब क्या मिहारू सच में पागल है या उसका बच्चा इसी बिल्डिंग में कहीं है, जिसका जवाब हमें इस वीडियो के एंड में मिलेगा। और गौरंग किसी तरह अपना तीसरा महीना भी इस हॉल में सर्वाइव कर लेता है। गौरंग नींद से जागते ही दीवार पर फ्लोर का नंबर देखकर चौंक जाता है, जहाँ एक तरफ़ फ्लोर नंबर 202 लिखा है, वहीं दूसरी तरफ़ इमोगरी की लाश लटकी हुई है। कुछ दिन तो गौरंग भूखा रह लेता है, पर फिर भूख और अकेलेपन से उसे अपने दोनों पुराने रूममेट की आत्माएँ दिखने लगती है। इमोगरी की आत्मा उसे समझाती है कि मैं तो वैसे भी कैंसर से मरने वाली थी, इसलिए मैंने सुसाइड करना ही सही समझा। अब कम से कम तुम मेरी लाश को खाकर ये महीना ज़िंदा तो रह सकते हो, मेरी लाश तुम्हारे लिए मेरी तरफ़ से गिफ्ट है। अकेलेपन और पागलपन में गौरंग का ये महीना भी इमोगरी की लाश को खाकर बीत जाता है।
गौरंग 202वें फ्लोर पर एक महीना बिताने के बाद नेक्स्ट डे जब होश में आता है तो वो अपने आप को सिक्स फ्लोर पर अपने नए रूममेट भारत के साथ पाता है। भारत उसे यहाँ से निकलने का अपना प्लान बताता है, मैं यहाँ से ज़ीरो फ्लोर तक चढ़कर इस बिल्डिंग से भाग जाऊँगा। लेकिन जब वो अपने ऊपर वाले फ्लोर में रह रहे लोगों से मदद माँगता है तो वो उसके काले रंग और उसके रिलीजन के कारण उसकी मदद करने से मना कर देते हैं। इस सीन से डायरेक्टर ने हमारे समाज में फैले हुए रेसिज्म और धर्म के नाम पर होने वाले भेदभाव की तरफ़ इशारा करा है। गौरंग जिसने टॉप फ्लोर, मिडिल फ्लोर और इवन लोअर फ्लोर पर भी समय बिता रखा है, उसे अब तक ये बात तो समझ आ गई है कि यहाँ से ज़िंदा निकलना इम्पॉसिबल है, पर वो यहाँ के सिस्टम को चेंज करने की एक कोशिश ज़रूर कर सकते हैं, जिसमें वो भारत की मदद माँगता है। दोनों ये डिसाइड करते हैं कि वो हर फ्लोर पर खुद प्लेटफॉर्म पर बैठकर जाएँगे और सभी को इक्वली खाना डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ताकि एडमिनिस्ट्रेशन का बनाया हुआ ये बकवास सिस्टम टूट जाए और इससे बिल्डिंग में रह रहे लोगों में भी सिविलाइज्ड और लॉजिकल सेंस पैदा होगी। पर जब वो दोनों प्लेटफॉर्म के थ्रू नीचे वाले फ्लोर पर जाते हैं तो ज़्यादातर लोग उनके इस प्लान को मानने से इनकार कर देते हैं। उनका कहना है कि ये मंथ हमारा है, हमारी किस्मत में इस महीने पेट भर के खाना लिखा है और अगर इससे नीचे वाले फ्लोर में रह रहे लोग मरते हैं तो ये उनकी किस्मत है। लोगों के इस तरह के माइंडसेट के कारण भारत और गौरंग की हर फ्लोर पर इनसे लड़ाई होती है, जिससे वो दोनों ही ज़्यादातर लोगों को मार देते हैं। मूवी के डायरेक्टर ने इस पार्ट से ये समझाने की कोशिश की है कि अगर अचानक किसी भी सिस्टम को बिना लोगों को समझाए चेंज करने की कोशिश की जाती है तो इससे सोसाइटी का ज़्यादा नुकसान होता है फ़ायदे के बजाय। जैसे यहाँ भारत और गौरंग एक पूंजीवादी जैसी सोसाइटी को फोर्स से अचानक एक सोशलिस्ट समाज में बदलने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका परिणाम यह निकलता है कि जिन लोगों की वो मदद करना चाहते थे उनमें से कई को तो वो खुद ही मार देते हैं। और पूंजीवादी सोसाइटी से यहाँ मतलब पूंजी से ना होकर खाने से है। कुछ फ्लोर बाद एक फ्लोर पर भारत को अपना पुराना दोस्त मिलता है, जिसे वो वाइस मैन के नाम से बुलाता है। ये दोनों कैसे एक दूसरे को जानते हैं, ये मूवी में नहीं बताया गया है, पर पॉसिबिलिटी ये है कि ये दोनों ही एक दूसरे के ऊपर या नीचे वाले फ्लोर पर रहते होंगे और आपस में बात करते हुए इनकी दोस्ती हो गई। वाइसमैन इन दोनों को समझाता है कि तुम्हारे इस प्लान से ये सिस्टम नहीं बदलेगा और अगर तुम्हें यहाँ के सिस्टम को बदलना है तो तुम्हें किसी भी एक रॉयल डिलीशियस डिश को ज़ीरो फ्लोर पर अनटच पहुँचाना होगा, ताकि एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों को लगे कि इस बिल्डिंग में रहने वाले लोग अब सभ्य और समझदार हो गए हैं, जो आपस में खाना बांटना और बचाना भी सीख गए हैं। और ये सभी मिलकर डिसाइड करते हैं कि ये रॉयल डिश होगी पेनाकोटा डेजर्ट। यही सोचकर वो दोनों पेनाकोटा को संभाल कर बाकी बचा हुआ खाना सभी को थोड़ा थोड़ा बांटते रहते हैं। इसी बीच एक फ्लोर पर गौरंग को मिहारू दिखाई देती है, जिसे दो लोगों ने बंदी बना रखा है। गौरंग और भारत उन दोनों से लड़कर मिहारू को बचाने की बहुत कोशिश करते हैं, पर जहाँ इस लड़ाई में वो दोनों बहुत ही बुरी तरह घायल हो जाते हैं, वहीं मिहारू मारी जाती है। अब जैसे जैसे फ्लोर का नंबर बढ़ता जाता है, वैसे वैसे गौरंग को भी समझ आता है कि चाहे वो कितनी भी कोशिश कर ले, फिर भी वो सबको खाना नहीं दे पाएगा। इस बिल्डिंग के एडमिनिस्ट्रेशन ने जानबूझकर एक ऐसा सिस्टम बनाया है कि लोअर फ्लोर में रह रहे लोगों को भूख के कारण आपस में लड़कर एक दूसरे को खाना ही पड़ेगा। और इनकी यही सर्वाइवल की लड़ाई एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों को सेटिस्फैक्शन और एंटरटेन करती है, क्योंकि उनके लिए ये सब एक खेल की तरह है।
लोगों से लड़ते झगड़ते आखिरकार गौरंग और भारत लास्ट फ्लोर पर पहुँच ही जाते हैं, जिसके नीचे अब बस अंधेरा और गहरा बेसमेंट है। शुरुआत में गौरंग को यह फ्लोर खाली लगता है, पर जब वो ध्यान से पूरे कमरे को देखता है, तब उसे बेड के नीचे छुपा हुआ एक बच्चा दिखाई देता है। यह मिहारू की बेटी है, जिसे भूखा देखकर गौरंग उसे पैनाकोटा खाने को दे देता है।
बच्चे को देखकर गौरंग का ध्यान प्लेटफॉर्म से हट जाता है और जब तक उसे इसका ध्यान आता है, तब तक प्लेटफॉर्म बेसमेंट में पहुँच चुका है, जहाँ से फिर से ये फुल स्पीड में ज़ीरो फ्लोर तक जाएगा। अब गाइस ध्यान देने वाली बात यह है कि इस फ्लोर पर पैनाकोटा यानी खाने के रहने पर भी फ्लोर का टेम्परेचर इंक्रीज या डिक्रीज नहीं होता है, जिसके सिर्फ़ दो रीज़न हो सकते हैं। पहला है कि एडमिनिस्ट्रेशन को ये पहले से ही पता था कि यहाँ तक तो खाना पहुँचेगा ही नहीं तो कोई खाने को कैसे जमा करके रखेगा। दूसरा रीज़न ये था कि एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों ने इस बच्चे की ज़िंदगी उसकी माँ पर छोड़ी थी कि तुम जितना चाहे खाना प्लेटफॉर्म पर छुपा कर लास्ट फ्लोर तक अपनी बेटी के लिए ला कर जमा कर सकती हो। अगर बिल्डिंग के बाकी लोगों ने तुम्हें ऐसा करने दिया तो, क्योंकि ये सब तो उनके लिए एक खेल की तरह था। अब इसी फ्लोर पर भारत अपनी चोटों के कारण दम तोड़ देता है, वहीं गौरंग को भी ये समझ आ जाता है कि मैसेज पैनाकोटा नहीं बल्कि ये बच्चा है, क्योंकि जहाँ एडमिनिस्ट्रेशन के लोग हमसे तो नियमों को फॉलो करने को कहते हैं, वहीं उन्होंने इस बच्चे को इस बिल्डिंग में रखकर खुद का बनाया हुआ ये एक नियम तोड़ दिया। और जब इस बच्चे को जीरो फ्लोर पर काम करने वाले लोग देखेंगे तो उनको भी इस सेल्फ मैनेजमेंट सेंटर के बकवास कॉन्सेप्ट की असलियत का पता चल जाएगा और शायद इन्हीं में से कोई इस बिल्डिंग की कंप्लेन करके इसे बंद करा दे। यही सोचकर गौरंग बच्चे के साथ नेक्स्ट डे तक प्लेटफॉर्म के वापस आने का वेट करता है। नेक्स्ट डे गौरंग बच्चे के साथ प्लेटफॉर्म पर बैठकर बेसमेंट तक जाता है, जहां त्रिमागासी की आत्मा उसे समझाती है कि मैसेज बस बच्चा है और तुम्हारा मिशन अब खत्म हो गया है, तुम अब आज़ाद हो। जिसका मतलब यह है कि गौरंग अपनी चोटों के कारण मरने वाला है और जो चेंज वो लाने की कोशिश कर रहा था उसमें वो सफल रहा। फिल्म की एंडिंग में जहां गौरंग बेसमेंट के अंधेरे में कहीं गुम हो जाता है, वहीं मिहारू की बेटी प्लेटफॉर्म पर लेटी हुई है, जो फुल स्पीड में वापस जीरो फ्लोर तक का सफ़र तय कर रहा है और इसी सीन के साथ मूवी की एंडिंग होती है। अब गाइस फिल्म की इस एंडिंग से कई सवाल खड़े होते हैं, जिनमें से एक मूवी की अल्टरनेटिव एंडिंग भी है। पहला सवाल यह है कि यह बच्चा इस बिल्डिंग में अब तक कैसे जिंदा रहा, जिसका आंसर आप इस बात से समझ सकते हैं कि उसकी माँ हर महीने एक बार प्लेटफॉर्म के थ्रू खाना छुपा कर लाती थी, जिसे वो जमा करके पूरे महीने थोड़ा-थोड़ा खाकर जिंदा रहते थे। और जैसे ही तीस दिन पूरे होते थे वैसे ही बच्चे को छोड़कर उसकी माँ के साथ बाकी सभी के फ्लोर की लोकेशन चेंज हो जाती थी। इसलिए हर महीने मिहारू सिर्फ एक ही बार नीचे वाले फ्लोर पर जाती थी और महीने के बाकी बचे हुए दिन अपने बच्चे के साथ बिताती थी। दूसरा सवाल ये है कि ये बच्चा ही क्यों मैसेज था, जिसका आंसर है कि बाकी लोग तो अपनी गलती से या जेल से बचने के लिए यहाँ खुद आए थे, तो उनके लिए तो किसी के भी मन में सिंपैथी नहीं होगी, पर जब जीरो फ्लोर पर काम करने वाले लोगों को ये दिखेगा कि एक छोटी बच्ची को भी इस बिल्डिंग में रखा गया है, तो उनके ये समझ आ जाएगा कि इस बिल्डिंग में रहने वाले लोग पागल नहीं हैं, बल्कि इसको चलाने वाले लोग पागल और अपराधी हैं। और जहाँ तक हमारी सोसाइटी की बात है तो इस चाइल्ड से डायरेक्टर ने हमारे यंग जनरेशन की तरफ इशारा किया है, क्योंकि वही हैं जो आने वाले टाइम में हमारे समाज में कोई पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं।
गाइस, मूवी में जो आपने एंडिंग देखी है वो फिल्म की ओरिजिनल एंडिंग नहीं है, जबकि ओरिजिनल एंडिंग में बच्चे को जीरो नंबर फ्लोर तक पहुंचते हुए दिखाया गया है, पर बाद में इस सीन को कट कर दिया गया, जिसका रीज़न मुझे लगता है कि इसमें कई कमियां होना था। जैसे अगर प्लेटफॉर्म जीरो नंबर फ्लोर पर बच्चे को लेकर पहुंच भी जाता तो प्लेटफॉर्म की स्पीड से ट्रैवल करने के बाद अचानक रुकने से जो झटका लगता उससे तो बच्चे के दीवार से टकराकर टुकड़े टुकड़े हो जाते। वहीं दूसरी कमी इस एंडिंग में ये थी कि इस तरह तो हर कोई बेसमेंट तक प्लेटफॉर्म पर बैठकर आता और फिर जीरो नंबर फ्लोर तक पहुंच जाता, इसलिए मूवी से एंडिंग का ये एक सीन कट कर दिया गया और बच्चे को प्लेटफॉर्म पर लेटे हुए जीरो फ्लोर तक जाते हुए दिखाया गया, ना कि पहुंचते हुए। और गाइस, जो सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है इस एंडिंग को ओपन रखने का वो ये है कि इसे आज की सोसाइटी की तरह दिखाया जा सके। जिस तरह कुछ लोग ये सोचते हैं कि कभी ना कभी हमारे समाज में ज़रूर पॉजिटिव चेंज आएगा, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ये सोचते हैं कि इस सोसाइटी का कुछ नहीं होने वाला, ये दिन प्रतिदिन और निचले स्तर पर गिरती जाएगी। डायरेक्टर ने भी इस एंडिंग से यही दिखाना चाहा है कि शायद इस बच्चे की वजह से सब ठीक हो गया होगा या फिर ये बिल्डिंग ऐसी ही चलती रही होगी। दोनों ही ऑप्शन में से जिसका जैसा माइंडसेट है वो वैसी एंडिंग चुन सकता है। तो दोस्तों, ये थी द प्लेटफॉर्म मूवी की एक्सप्लेनेशन सभी डिटेल्स के साथ।